गुलबरगाश शहर के मेस के मिल रिंग रोड पर क्यूपी होस्पिडल के सामने अन्ने के आटीसी बस और मोटर साइकल के बीच एक्सिरेंट हुआ जिसमें मोटर साइकल पर सवार अब्दुलजीज नामे नौजवान बुरी तरहा जखमी हो गया है एक्सिरेंट के बाद मेस के मिल मिजवानगर और आसपास के लोग काफी गुस्से का इजहार कर इतिजाज कर रहे हैं देखने वालों ने कहा रिंग रोड पर दो अन्नी के आटीसी बस एक दुसरे को वाटेक करने की कोशिश कर रहे थे और यह एक्सिरेंट हो गया जिसमें बाइक सावार अब्दुलाजीस बुरी तरह जखमी हुआ है अब्दुलाजीस की हालत इतनी खराब है कि अभी क्यूपी हॉस्पिलल में वो जिन्दगी और मौश से लड़ रहा है डुक्टर ने कहा एक्सिरेंट में अब्दुलाजीस के पेट और कमर में काफी ज्यादा इंजोरी हुई और कुछ हट्डियां फिराक्चर हुई है एक्सिरेंट के बाद महले के लोग एनिके आडिसी बस के अलावा रिंग रोड की हालात बया कर अब तक रिंग रोड पर कई एक्सिरेंट हुए और कई लाशें उठाई गई है पर कोई एलेक्टर रिपरेजेंटिव इस मसले पर गोर कर इस इसु को सॉल्व करने की फिकर नहीं किया है एक्सिरेंट के बाद लोग काफी ज़्यादा नाराज हैं और इंग रोड पर सड़क जाम कर इतजाज कर रहे हैं है उदए नहीं मैंदम हमने जाले जाने है भाइज जाने पर आखना उने जाले जबंड़ाबाद अने किया किया मुर्जाबाद टाए केसाटीजिशी मुर्जाबाद पोलिस डिवाडमेंट मुर्जाबाद तो लोग आ रहा है यहां पर बात करना बात करने लेके बाद बच्ची को कंबिशजीशन देना बुरा हिलाज कर अना तब है हम को ह drowning ने खोलने वाले मुड़ा बाद मुड़ा बाद मैं दॉप्टर मुजीब मैनेजिंग डेरेक्टर क्यूपी ग्रेटिकल केर हॉस्पिटल आज की जो न्यूस में आने का मकसर यह है कि आज यहाँ पे हॉस्पिटल के खरीबन खरीब एक लड़के जीस नामी शक्स का जो बुरी तरह से एक्सिजेंट हो गया है और पेशन्ट को पूरा पेल्विक क्रश इंजूरी हुआ है और म इनको लेके हॉस्पिटल लेकर आके उनको एमर्जनसी ट्रीटमेंट स्टार्ट किया है और तकरीबन ने तीन से चार लेटर ब्लॉड लॉस हुआ है उसके लिए पूरा अर्जमेंट ब्लॉड बैक्स अर्जमेंट हुआ है और काफी जो भी पेल्विक क्रेश इंजूरी है और जो भी बून्स फ्रैक्चर है उसके लिए जनरल सर्जन्स और हमारे और्टोपेडिक सर्जन्स और आइसीव पूरा इंटेंस्विस्ट टीम पूरा उने हैंडल करने का कोशिश कर रही है और उनका कंडिशन फिलाल थोड़ा कंट्रोल में है और हो सके तो और अच्छे ह चाने पूरा ब्लाडर इंजूरी हुआ है बोवल पूरा पेट के बाहर आ गया है और पैल्विक बॉंस फ्रैक्चर हुए हैं और राइट फीमर फ्रैक्चर लेफ्ट टीविया फ्रैक्चर बहुत सारे तकरीबन चार से पांच बोन्स फ्रैक्चर है और ब्लड लॉस तरी मैं यहां पर क्यूपी हास्पेटल से बात कर रहा हूं एक घंडा पहले यहां पर अजीज नामी एक नौजवान बच्चे का जिसकी उमर है ना बाइस्तेविस साल है कि के साइटिक्स के बस एक दूसरे को ओर ट्रैक करने के लिए आज है ना बच्चे की जान ले लिए हैं जो रोड का काम चल रहे हैं जाहां पर रोज इतना मैं कि अगर एक बस अगर जारी दूसरी बस अगर वो टेक कर रहे तो वो एक दूसरे को हमाइग्सिजन्ट होनी के 90 परसेंट चैंसर उसके अंदर है नहीं यहां पर लोकल के चलने वालों के है ना आज अपनी है ना जान हतेली के पर लेकर चल जहां पर इसकोल के बच्चे हैं य करने के लिए ना तमाम हमारे अलयानी महिला जिलाना बाद की अपील है और बच्चे के हैं जान पूरी है ना खत्रे मी है इंशाला ताला दुआ के जिये बच्चे हैं ना सहीते आपता हो और यहां पर टेक्निकल पूरा यह पूरा है ना यह जुम्मेदारी है इसको दिये जाते है और दूसरा क्या है के साटिस्ट के जो ड्रेवर्स है जो अपने ही बस को एक दूसरे को और ट्रेक करने के लिए जिसके परवास नहीं है है उनको किसी के जान जारीए कुई मर रहा है कोई बच रहे है किसी का हैक आथ हो रहे इसके लिए इसके लिए आपर केसाटी से की ड्रेवर सिथी जूम्मेदार है। मेरा नाम एजाज इनाम दर अभी यहां पर जो देख रहे हैं यह क्यूपी हास्पिटल है और यहां पर हमारे पडोस में जो बच्चा रहता है अब्दुलाजीज जो बहुत कमशिन बच्चा है चोटा सा बच्चा है कॉलेज का स्टूडेंट बच्चा है उसका जो है अभी बच्चे का एक्षिरंट हो गया है और जो केसाटीसी से जो बसस है वह एक दूसरे से आगे बनने में बच्चे की जान को जो है हलाकत में डाल दिये हैं कि बच्चा बहुत सीरियस है इसलिए मेरी गुवर्नमेंट से और गुलबर्गा लेवल से यह अपील है कि हम थोड़ा चले उसे से पबली मेंfund को जाने के लिए दर्खास्त है और जो में रोड है जो हैवे है वहां से पहले तो ये बात के रोड़ बना ही गलत है ॉसके ओपर पबलिक जो है किस तरीके से चले यह पबलिक का जो है यह हम अपने जान को हलाकत में लेकर जो है रोड पार कर रहे और जो है रोड के उपर से गुजर रहे हैं और रोड के उपर और यह जो हमारा जिलानाबाद का यहां पर जो हमेशा बहुत सारे बच्चे इस्टूडेंट हैं कॉलेज़स हैं और बहुत सारी लड़कियां हैं खवातीन हैं जो हमेशा और हमातन रोड पार करने के लिए कामला आई जिलाता इमा मुस्तमरा ताफा